प्रिय व्यूअर्स, यह SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। भारतीय राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर में इससे संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। दूसरा, इसका प्रयोग उन मामलों में भी किया जा सकता है जिन विषयों तक संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पूर्व राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार माइकल फ्लिन को संविधान द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए क्षमादान दिया है। भारतीय राष्ट्रपति की क्षमादान संबंधी शक्तियां संविधान के अनुच्छेद बहत्तर में दी गई हैं, अतः कथन एक सही है। राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान शक्ति का प्रयोग उन सभी मामलों में किया जा सकता है जिनमें दंड या दंडादेश सेना न्यायालय ने दिया है, या उन सभी मामलों में जिनमें दंड या दंडादेश ऐसे विषय संबंधी किसी विधि के विरुद्ध अपराध के लिए दिया गया है जिस विषय तक संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, अथवा उन सभी मामलों में जिनमें दंडादेश मृत्यु की सजा होती है। अतः कथन दो सही है। इस प्रकार से इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। देखते हैं आज के अपने दूसरे प्रश्न को। न्यायिक सक्रियता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसके अंतर्गत न्यायाधीशों द्वारा विद्यमान विधि की बजाय व्यक्तिगत विद्वता और ज्ञान के आधार पर निर्णय लिया जाता है। दूसरा, न्यायाधीशों के लिए निर्णय देते समय विधि की व्याख्या संविधान के अनुसार करना आवश्यक नहीं है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार ने आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय पर शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत के उल्लंघन का आरोप लगाया है।
न्यायिक सक्रियता का तात्पर्य अदालत के उन फैसलों से होता है जिनमें विभिन्न सामाजिक कुरीतियों से राहत प्रदान करने के लिए तथा समुचित न्याय सुनिश्चित करने के लिए न्यायाधीशों द्वारा व्यक्तिगत विद्वता और ज्ञान के आधार पर निर्णय लिया जाता है और न्यायिक शक्ति का प्रयोग किया जाता है। अतः कथन एक सही है। न्यायाधीश निर्णय देते समय विधि की व्याख्या संविधान के अनुसार ही करते हैं। अतः कथन दो सही नहीं है। लेकिन कभी-कभी न्यायिक सक्रियतावादी न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत विधिक मामलों पर विधि निर्माण के लिए अपनी इच्छा प्रयोग करते प्रतीत होते हैं। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। देखते हैं आज के अपने तीसरे प्रश्न को। आर ई इन्वेस्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसका आयोजन नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा किया जाता है। दूसरा, वर्ष 2020 के लिए इसका विषय संवहनीय ऊर्जा परिवर्तन के लिए नवाचार है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, यानी हाल ही में आर ई इन्वेस्ट का उद्घाटन किया गया है। यह तीसरा वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेश सम्मेलन और प्रदर्शनी है। इसका आयोजन नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा किया जाता है। अतः कथन एक सही है। भारत नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में विश्व में चौथे स्थान पर पहुंच गया है। भारत की नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन क्षमता वर्तमान में बढ़कर 136 गीगावाट हो गई है। पिछले छह वर्षों में भारत की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता ढाई गुना बढ़ गई है। आर ई इन्वेस्ट 2020 का विषय संवहनीय ऊर्जा परिवर्तन के लिए नवाचार है। अतः कथन दो सही है। इस प्रकार से इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। देखते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न को। सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह समुद्री डेटा संलयन के लिए नोडल एजेंसी है। दूसरा, यह नई दिल्ली में स्थित है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र को जल्द ही राष्ट्रीय समुद्री जागरूकता केंद्र बनाया जा रहा है। सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र समुद्री डेटा संलयन के लिए नोडल एजेंसी है। अतः कथन एक सही है। मुंबई में हुए 26/11 के आतंकवादी हमलों के बाद नौसेना के परिचालन केंद्रों और नौसेना तथा देश के समुद्र तट पर फैले कोस्ट गार्ड के निचले अधिकारियों में परस्पर संपर्क स्थापित करने के लिए इसे स्थापित किया गया था। वर्ष 2012 में इसे रक्षा अधिग्रहण परिषद द्वारा अनुमोदित किया गया था। इसने वर्ष 2014 से कार्य करना आरंभ कर दिया।
यह गुरुग्राम, हरियाणा में स्थित है। अतः कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। देखते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न को। टी एक्स टू पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसे वर्ष 2010 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में स्थापित किया गया था। दूसरा, वर्ष 2020 का टू एक्स टू संरक्षण उत्कृष्टता पुरस्कार मानस संरक्षण क्षेत्र को दिया गया है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अर्थात यह एक वैश्विक पुरस्कार है जिसे वर्ष 2010 में WWF, UNDP, IUCN, Global Tiger Fund, CATS और द लायंस शेयर जैसे बाघ संरक्षण से जुड़े अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में स्थापित किया गया था। अतः कथन एक सही है। वर्ष 2020 का टू एक्स टू संरक्षण उत्कृष्टता पुरस्कार भारत भूटान सीमा पर विस्तारित पारदेशीय मानस संरक्षण क्षेत्र को दिया गया है। इसमें भारत के मानस राष्ट्रीय उद्यान का 500 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र तथा भूटान के रॉयल मानस नेशनल पार्क का एक हजार सत्तावन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र सम्मिलित है। अतः कथन दो सही है। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा।